हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त Gaurav Testbook SuperCoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे वार, जहाँ पर हम लोग करेंगे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आपको पता है जो यहाँ पे हमारे अनुच्छेद होते हैं भारतीय संविधान के, वो बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे फिर वो कोई सा भी एग्जाम उठाकर आप देख लीजिए, एसएससी चाहे सीजीएल देख लीजिए, सीपीओ देख लीजिए, एमटीएस, जीडी, स्टीनो, कोई सा भी एग्जाम दिखाएंगे देखेंगे तो वहां पे पॉलिटी का ये जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, वो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए आर्टिकल्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन कितने आर्टिकल्स याद करने होंगे उसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे और देखेंगे क्या-क्या एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चंस भी लगाएंगे और थोड़ा सा थ्योरी वाला पार्ट भी करेंगे, लेकिन जल्दी जल्दी करेंगे क्योंकि दोस्तों ये सेशन जो है सिर्फ 20 मिनट का ही सेशन रहने वाला है। ठीक है, तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं और बढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का मोटिवेशनल कोट है, बस हिम्मत रखो, जीवन की शुरुआत कहीं से भी की जा सकती है। तो आपको अपने ऊपर भरोसा रखना है। समय अभी ज्यादा नहीं हुआ है, कई लोग सोचते हैं बहुत लेट हो गए, कोई बात नहीं, लेट हो गए तो क्या हुआ, अभी आज शुरुआत करिए और बिल्कुल जो आपने सोचा है वो बिल्कुल होगा। ठीक है, इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों यहाँ पर सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे, जिससे आपको जो है फटाफट से क्या हो मुझे पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। मतलब आपको क्या करना है, सिर्फ यस टाइप करना है और हम लोग शुरू करते हैं इस सेशन को। तो जैसा कि मैंने कहा कि हम लोग पहले थोड़ा सा इंपॉर्टेंट देखेंगे आर्टिकल्स, ठीक है। तो उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब हमारा संविधान बना था तो संविधान बनने में 2 साल 11 महीना, कितना, 2 साल 11 महीना 18 दिन लग गए थे हमारे संविधान को बनने में। जब संविधान बना था तो उसमें 22 भाग थे, कितने, 22 भाग थे, 395 जो थे आर्टिकल थे, ठीक है, कितने थे आर्टिकल, 395 और 18 अनुसूचियां मतलब स्केड्यूल थे, ठीक है। अभी प्रेजेंट में देखेंगे तो 25 पार्ट है, कितने हैं, 25 भाग हैं, ये आपको याद रखना है। 448 जो है आर्टिकल हैं, ये भी याद रखेंगे, और 12 अनुसूचियां हैं, 12 स्केड्यूल हैं, ये भी याद रखना है। अब हमें पढ़ना है कि भाई कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है, तो एक बार ध्यान से सुनते जाइएगा जो जो इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम लोग इंपॉर्टेंट फंडामेंटल आर्टिकल देख रहे हैं, जो फंडामेंटल राइट के आर्टिकल है इंपॉर्टेंट वो देखते हैं। आर्टिकल 14 किससे रिलेटेड है, तो इक्वलिटी बिफोर लॉ, मतलब सब कहता है कानून के नजर में सब एक है। आर्टिकल 15 क्या कहता है कि जो भेदभाव होता था, ठीक है, किसके, अ, धर्म के भेद, धर्म के, अ, आधार पर या फिर कास्ट के आधार पर या फिर लिंग के आधार पर या फिर जन्म यहाँ पे, अ, स्थान के आधार पर होता था, वो यहाँ पे दोस्तों नहीं होना चाहिए। ये 15 कहता है, प्रोहिबिट करना है, ठीक है। 16 क्या कहता है कि इक्वल अपॉर्चुनिटी, सबके बीच में दोस्तों अपॉर्चुनिटी जो है वो इक्वल होनी चाहिए पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के लिए, ठीक है। उसके बाद आर्टिकल 17 कहता है एबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, जो छुआछूत होती है उसको यहाँ पे क्या करना है, अस्पृश्यता का उन्मूलन, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं, क्या कहते हैं, अस्पृश्यता का उन्मूलन, ठीक है। एबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, छुआछूत को हटा देना है, एबोलिश कर देना है।
18 क्या कहता है कि यहाँ पे टाइटल का इस्तेमाल नहीं करना है। जैसे पहले टाइटल का इस्तेमाल किया जाता था कि महाराजा धीराजा, महाराजा विक्रमादित्य, यहाँ पे, तो इस तरीके से यहाँ पे टाइटल का इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है, ये कहा गया है। 19 में कुछ आपको राइट्स दिए गए हैं, ठीक है, कुछ आजादी दी गई है। कितनी आजादी दी गई है? छह आजादियां दी गई हैं। कौन कौन सी? असेंबली आप बना सकते हो, एसोसिएशन आप बना सकते हो, भारत में कहीं भी दोस्तों मूव कर सकते हो, ठीक है, रह, कहीं पे भी रह सकते हो, रेसिडेंस और बोलने का अधिकार, ये आपको छह अधिकार दिए गए हैं उन्नीस में। बीसवां क्या कहता है? Protection in respect of conviction for offences. अगर ऑफेंसेस के लिए आपके पास दोस्तों यहाँ पे प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे क्या हो सकता है, आप अपने लिए लड़ सकते हैं, ठीक है। इक्कीस में क्या कहा गया है कि आप जो है प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ, मतलब आपके पास जीवन जीने का अधिकार है, ठीक है, आप अपने लाइफ के लिए लड़ सकते हैं, पर्सनल लिबर्टी है आपके पास, ठीक है। इक्कीस से क्या कहता है, ये एजुकेशन से रिलेटेड है, कहता है छह साल से चौदह साल के बच्चों को पढ़ाना अनिवार्य है। Article 22 क्या कहता है? Article 22 कहता है protection against arrest and detention certain cases, ठीक है, यहाँ पे प्रोटेक्शन किसके खिलाफ, जो अरेस्ट वगैरह होते हैं उसके खिलाफ यहाँ पे लड़ा जा सकता है। ये याद रखिएगा 20 और 21 Article जो है कभी भी इनको सस्पेंड नहीं किया जा सकता, मतलब इसको यहाँ पे डिसॉल्व नहीं किया जा सकता, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पे 22 की अगर हम बात करते हैं, 22 हो गया, 23 की बात करते हैं तो ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग और जो फोर्स्ड लेबर होता है, बंधुआ मजदूरी जिसको हम लोग कहते हैं, वो नहीं होनी चाहिए, उसको हटाना है, प्रोहिबिट करना है। चौबीसवां क्या होता है? Prohibition of employment of children in factory, जो बच्चे होते हैं चौदह साल से कम उम्र के, उनको डेंजर प्लेस पे, मतलब फैक्ट्री और इंडस्ट्री में अलाउ नहीं करना है, ठीक है। ये तो हमने फंडामेंटल Article देख रहे हैं। पच्चीसवां धर्म से रिलेटेड है, तो आपको यहां पर ज्यादा फोकस नहीं करना है, सिर्फ ये याद रखना है 25 से 28 जो है ये धर्म से रिलेटेड है, ठीक है। इससे सवाल आपसे ज्यादा डीप में नहीं पूछेगा, आपसे पूछ, सिर्फ पूछेंगे धर्म से संबंधित जो अनुच्छेद है वो कौन से Article में दिए है, तो Article 25 से 28 में। उसके बाद कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट दिया गया है, ठीक है, 29 और 30 में। 29 में क्या कहते हैं कि जो माइनॉरिटीज है उनके इंटरेस्ट के बारे में बात करना है, उनके इंटरेस्ट को बचा के रखना है, प्रोटेक्ट करके रखना है। और 30 क्या कहता है, जितने भी माइनॉरिटीज हैं उनके लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की बात की गई है, right of minorities to establish administration and educational institute, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट के अंदर। अगला जो इंपॉर्टेंट आता है वो होता है Article 32। Article 32 मैंने आपको बताया नहीं, लेकिन Article 32 याद रखिएगा। Article 32 जो है वो किससे संबंधित है? Article 32 है रेमेडीज से। किससे है? रेमेडीज से संबंधित है, जिसके अंदर रिट्स दिए गए हैं और वो कितने रिट्स हैं? पांच रिट्स हैं। ये आपको सिर्फ अभी के लिए इतना ध्यान रखना है, ठीक है, ये याद रखिएगा। Article 32 में रेमेडीज दी हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला डीपीएसपी से, ठीक है, directive principle of state policy जिसको हम लोग कहते हैं, उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कौन से Article हैं। हमें 20 मिनट में ज्यादा से ज्यादा Article कवर करने हैं दोस्तों, ठीक है, इसलिए थोड़ा सा जल्दी चलेंगे। Article देखिए 36 में डेफिनेशन दिया गया है, आपको पता है डीपीएसपी 36 से लेकर इक्यावन तक है, राइट। उसमें इंपॉर्टेंट देखिए, अगर आप देखोगे इंपॉर्टेंट क्या है, यहां पर आप देखोगे चालीस है, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोगों से equal justice and free legal aid भी पूछा जाता है, तो वो 39 ए में आता है। किसमें? 39 ए में आता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट हो गए। इसके अलावा आपको ये भी याद रखना है इकतालीस में क्या है, right to work, to education and to public assistant in certain cases यहां पर दिया गया है। बयालीस इंपॉर्टेंट है क्योंकि बयालीस में किसकी बात की गई है, मैटरनिटी रिलीफ की बात की गई है। किसकी बात की गई है यहाँ पे? मैटरनिटी रिलीफ की। तिरालीस किससे रिलेटेड है? लिविंग वेजेस से रिलेटेड है, ठीक है, living wages for the workers ये है, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट जो है वो आपको याद रखना है, इसमें कुछ चीजें इंपॉर्टेंट जो है, जैसे कि चौवालीसवां, चौवालीसवां किससे है? यूनिफॉर्म सिविल कोड से है, ठीक है। पैंतालीसवां जो है वो एजुकेशन से रिलेटेड है, बच्चों के एजुकेशन से, कहता है शून्य से लेकर छह साल तक के बच्चों को पढ़ाना चाहिए, ठीक है, ये कई बार पूछा जाता है, ठीक है। पचासवां किससे रिलेटेड है? वो कहता है जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव के बीच में जो पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है, किसके किसके बीच में? एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बीच में पावर का डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, ये आपसे पूछा जाता है कि distribution of power between executive और जुडिशरी किसमें दिया गया है, तब आप कहेंगे ये अनुच्छेद 50 में दिया गया है। रिवीजन फटाफट से कर लीजिए, इसके बाद अपन क्विज करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है यहाँ पे अब देखिए हम लोग किसका देख रहे हैं, यूनियन से रिलेटेड। यूनियन मतलब यूनियन के अंदर कौन-कौन आते हैं, तो प्रेसिडेंट हो गए, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं प्राइम मिनिस्टर हो गए, ठीक है, अटॉर्नी जनरल, ये सब किसमें, यूनियन में आते हैं, ठीक है, सेंट्रल लेवल पे। तो देखिए सेंट्रल लेवल पे अगर मैं बात करता हूं तो Article बावन में आपको पता है प्रेसिडेंट डिफाइन है, प्रेसिडेंट जो है इंडिया के डिफाइन किसमें है, बावन में है। तिरपन किससे रिलेटेड है, तो उनके एग्जीक्यूटिव पावर से रिलेटेड है प्रेसिडेंट के। चौवन किससे रिलेटेड है, इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, इलेक्शन याद रखिएगा प्रेसिडेंट का। देखिए यहाँ पे पचपन, छप्पन, सत्तावन, अब देखिए साठ, साठ इंपॉर्टेंट है। साठ क्यों? साठ में प्रेसिडेंट का ओथ दिया गया है, क्या दिया गया है, राष्ट्रपति का ओथ दिया गया है। इकसठ किससे है, महाभियोग से है, इंपीचमेंट से है, ये याद रखिएगा। तिरसठ किससे है, वाइस प्रेसिडेंट, किससे, वाइस प्रेसिडेंट से, ठीक है। चौसठ किससे है, vice president to be the ex officio chairman. यही Article बताता है कि जो वाइस प्रेसिडेंट होंगे वो क्या होंगे, एक्स ऑफिशियो होंगे चेयरमैन, मतलब सभापति होंगे राज्यसभा के। ये Article 64 बताता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। यहां पर इंपॉर्टेंट फिर क्या हो जाएगा, यहां पर इलेक्शन ऑफ वाइस प्रेसिडेंट किसमें दिया गया है, छाछठ में। बहत्तर में क्या दिया गया है, यहां पे प्रेसिडेंट का पावर है कौन सा, पार्डनिंग पावर। पार्डनिंग मतलब क्षमादान की शक्ति, किसकी, राष्ट्रपति की, ठीक है, राष्ट्रपति की दी गई है इसमें शक्ति, ये याद रखिएगा। चौहत्तर में क्या दिया गया, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कहा गया है, जो कि वाइस प्रेसिडेंट को सजेस्ट कर सॉरी प्रेसिडेंट को एडवाइस कर सकते हैं। छिहत्तर में क्या है, अटॉर्नी जनरल, कौन है, छिहत्तर में attorney general for of India, ये याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं हम लोग यहाँ पे पार्लियामेंट की, पार्लियामेंट से रिलेटेड कौन से Article है। 79 जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्लियामेंट से रिलेटेड है, किससे, पार्लियामेंट से। 80 जो है ये किससे रिलेटेड है, ये राज्यसभा से रिलेटेड है। इक्यासी जो है ये किससे है, लोकसभा से रिलेटेड है, ये आपको ध्यान रखना है।
अगर आपसे कभी पूछा कि ड्यूरेशन ऑफ पार्लियामेंट वो किसमें है, तो वो तिरासी में है, ड्यूरेशन ऑफ पार्लियामेंट। चौरासी में क्या है, क्वालिफिकेशन, कि इसकी क्वालिफिकेशन क्या क्या होगी किसी मेंबर बनने के लिए, पार्लियामेंट का मेंबर बनने के लिए, ठीक है। उसके बाद पचासी में क्या दिया है, सेशन दिए गए हैं पार्लियामेंट के, कौन कौन से सेशन होते हैं, प्रोपोगेशन क्या होता है, इनका यहाँ पे डिसोल्यूशन क्या होता है, ठीक है। फिर उसके बाद छियासी में right of president to address and send message to the house, ठीक है, यहाँ पे। उसके बाद इंपॉर्टेंट हमारे लिए यहाँ पे तिरानवे ये पूछा गया है, स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर किसमें है, तो स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर जो है वो हाउस ऑफ पीपल जो है वो किसमें है, 93 में। लोकसभा के स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर 93 में। ये आपके SSC CGL में पूछा गया सवाल है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है ये पार्लियामेंट से रिलेटेड और जो है 107 में क्या दिया गया है कि जो है यहाँ पे प्रोविजन दिए गए हैं और इंट्रोडक्शन दिए गए हैं किस तरीके से यहाँ पे पासिंग ऑफ बिल के, ठीक है। 108 में जॉइंट सिटिंग इंपॉर्टेंट है। 109 में ये कहता है कि स्पेशल प्रोसीजर है, जो मनी बिल होगा वो लोकसभा में पेश किया जाएगा, राज्यसभा में पेश करने की जरूरत नहीं है, ऐसा 109 कहता है, ठीक है। 110 में क्या है, ये धन विधेयक मतलब मनी बिल है। 111 में एसेंट टू बिल मतलब जो भी यहाँ पे एसेंट होते हैं बिल के वो किसमें मेंशन है, 111 में है, ठीक है। 112 में क्या है, यहाँ पे एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिसको हम लोग बजट कहते हैं, क्या कहते हैं, बजट, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको क्या याद रखना है, आपको याद रखना है कि आपसे पूछा जाता है कि वित्तीय विधेयक किसमें है, Article 117 में, ठीक है, फाइनेंशियल बिल जिसको हम लोग कहते हैं। बाकी ये सारा कुछ आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, इसकी टेंशन नहीं लेनी है। अगला देखिए जुडिशरी से रिलेटेड 124 में दिया गया है एस्टेब्लिशमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट अगर आपसे पूछे किसमें दिया गया है तो दिया गया है 124 में, ठीक है। 125 में सैलरीज दी गई हैं जजेस की। 126 में appointment of the acting chief justice, मतलब एडहॉक जो चीफ जस्टिस होते हैं उनको करने की, ठीक है। 127 में, सॉरी, यहाँ पे एक्टिंग चीफ जस्टिस है और यहाँ पे एडहॉक जजेस की बात की गई है, ठीक है, ये याद रखिएगा। और इसमें इंपॉर्टेंट ये सारा कुछ आप एक बार देख सकते हो। ओरिजिनल जुडिक्शन किसमें दिया गया है, 131 में दिया गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन वाइज करेंगे, ठीक है, क्वेश्चन वाइज करेंगे और कुछ Article मैं आपको और बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, as per the dash article of the constitution of India, English is the official language for all high court in the country. ये कह रहे हैं कि भारत के संविधान के अनुच्छेद डैश के अनुसार अंग्रेजी जो है देश में सभी उच्च न्यायालयों की आधिकारिक भाषा है। 329, 348, 315 और 336। तो यहां पर याद रखिएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यहां पे करेक्ट आंसर होगा आपका 348। क्या होगा, 348 करेक्ट आंसर होगा, ये आपको याद रखिए। 348 जो अनुच्छेद है ये कहता है कि हमारे जो जितने भी उच्च न्यायालय है वहां पे अंग्रेजी भाषा का जो है इस्तेमाल किया जाएगा एज अ ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो सवाल है, which article of the constitution of India deals with the pardoning power of governor. देखिए पार्डनिंग पावर ऑफ प्रेसिडेंट आप लोगों ने लिस्ट में देखा था, मैं आपसे पूछ रहा हूं गवर्नर का, तो गलती मत करिएगा, ठीक है। एक सौ तिहत्तर, एक सौ पचास, एक सौ इकसठ, एक सौ वन एटी नाइन, जल्दी से बताइए।
जी हाँ, यहाँ पे करेक्ट आंसर जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए 161, उनका करेक्ट आंसर होगा 161 करेक्ट आंसर होगा। जबकि राष्ट्रपति का किसमें था पार्डनिंग पावर, तो ध्यान से सुनिएगा, राष्ट्रपति का पार्डनिंग पावर था Article 72 में, किसमें? 72 में, ठीक है। चलिए अगला सवाल यहां पूछ रहे हैं, according to which of the following article of the constitution of India shall a money bill not be introduced in the council of state. ये कह रहे हैं भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार जो है धन विधेयक को राज्यसभा में पेश नहीं किया जाएगा। Article 109, 354, 193 और दो मैंने आपको अभी जब हम देख रहे थे Article तो उसमें बताया था कि एक ऐसा Article है जो कि कहता है कि जरूरी नहीं है कि धन विधेयक को राज्यसभा में पेश किया जाए, और वो था कौन सा? Article 109। जितने लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा, A option is the correct, ठीक है। अगले उस पर बढ़ते हैं, अगला सवाल, Which of the following article deal with the protection of interest of minorities? ये कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा जो है अनुच्छेद अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा से संबंधित है। तो याद रखिएगा 42 है, 29 है, 18 है या 24 है, फटाफट बताइए। वेरी गुड, जितने लोग उनतीस उनतीस कह रहे हैं करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? Article 29 is the correct answer, ये आपको ध्यान रखना है। क्या है? Article 29। अच्छा तो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल। अच्छा एक चीज और आपसे पूछा जाता है, national council of schedule caste पूछा जाता है, नेशनल काउंसिल ऑफ, अ, यहाँ पे बैकवर्ड क्लास, तो आपको याद रखना है शेड्यूल कास्ट किसमें है, 338 Article में ये दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगला question, The President of India can be impeached for violation of Constitution under which article? Bharat के राष्ट्रपति को किस अनुच्छेद के तहत जो है संविधान के उल्लंघन के लिए जो है उनको महाभियोग लगाया जा सकता है? Article 52, 61, 74 और 78। जल्दी से बताइए। यहाँ पे इकसठ इकसठ कह रहे हैं, जितने लोग इकसठ कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा यहाँ पे? इकसठ करेक्ट आंसर होगा। Article 61 is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, Which article of the Constitution of India grants constitutional remedies to the citizen of India? Bharat के संविधान का कौन सा जो है अनुच्छेद भारत के नागरिकों को संवैधानिक उपचार प्रदान करता है? 32, 19, 54 और 45। अभी आप लोगों ने थोड़ी देर पहले ही देखा था रेमेडीज, जिसमें मैंने कहा था 5 रिट्स मौजूद हैं, और वो कौन सा है? Article 32 है। जल्दी जल्दी से करेंगे, ठीक है। यहाँ पे Article इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन आपके लिए, Article 368 is related to, अनुच्छेद 368 जो है ये किससे संबंधित है? ये सेंटर स्टेट रिलेशन से है, कॉन्स्टिट्यूशनल, अ, अमेंडमेंट से है, सुप्रीम कोर्ट से है, या फिर स्टेट गवर्नमेंट से है? तो 368 जितने लोग कह रहे हैं यहाँ पे, आ, बहुत बढ़िया, अमेंडमेंट अमेंडमेंट करेक्ट आंसर क्या होगा? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करेक्ट आंसर होगा, ये याद रखिएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। आगे बढ़ते हैं, Which article of the Constitution of India mention that the Lok Sabha must have speaker and deputy speaker? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह वर्णित करता है कि लोकसभा में एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होने चाहिए? 93, 85, 97 और 100, ठीक है।
यह भी सवाल पूछा गया है एसएससी में ही, ये वाला सवाल, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर 1, Article 93 अनुच्छेद 93 जो है ये कहता है कि लोकसभा में स्पीकर और जो है डिप्यूटी स्पीकर होने चाहिए, ठीक है। अगला question, which region of the country conferred special status under the article 371J of the Constitution of India? ठीक है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 371 जे के तहत देश के किस क्षेत्रों को विशेष दर्जा दिया गया है? नागालैंड, हैदराबाद, कर्नाटका, महाराष्ट्र और लद्दाख। देखिए मैं आपको बता दूं, पहले जम्मू कश्मीर को Article 370 स्पेशल दर्जा देता था, 370 को 2019 में डिसॉल्व कर दिया गया, मतलब हटा दिया गया, रिपील कर दिया गया, डिलीट कर दिया गया। 371 जो है ये महाराष्ट्र और गुजरात को स्पेशल स्टेट का दर्जा देता है। उसी तरीके से 371 A B C D E F G H I J करके है, तो जे किसकी बात करता है ये बताइए। 371 ए जो है वो नागालैंड की बात करता है। आपसे यहाँ पे जे पूछा है तो जे क्या होगा? हैदराबाद और कर्नाटका, ठीक है, हैदराबाद और कर्नाटका। अगला सवाल, the right to vote is in which article of the Indian Constitution? मत देने के अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो 322 में है, 324 में, 326 में और 330 में। किस अनुच्छेद के तहत आप जो है मत देते हो, वोट देते हो? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर 326 हो जाएगा, option number 3 is correct answer, ठीक है। अगले सवाल पढ़ते हैं, अगला question, the special provision in article 371 G. अब देखिए 371 जे पूछा था, अब यहाँ पे जी पूछा है, ठीक है। Of the Constitution of India relate to the state of, Bharat के संविधान के अनुच्छेद 371 जी में विशेष प्रावधान किस राज्य की स्थिति से संबंधित है? जम्मू कश्मीर, झारखंड, मिजोरम और नागालैंड। देखिए जम्मू कश्मीर तो एलिमिनेट कर दीजिए क्योंकि इसमें 370 था और वो ऑलरेडी डिलीट हो चुका है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा मिजोरम। क्या होगा? मिजोरम, याद रख लीजिए। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which article of the Indian Constitution defines the duties of the chief minister? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है मुख्यमंत्री के कर्तव्यों को परिभाषित करता है? एक सौ तिरसठ, एक सौ छियासठ, एक सौ सड़सठ और एक सौ चौसठ। क्या होगा करेक्ट आंसर? चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? करेक्ट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर 3, एक सौ सड़सठ करेक्ट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पूछ रहा है उनकी ड्यूटीज किसमें डिफाइन की गई हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, the emergency declared by the Indira Gandhi in 1975 comes under the purview of. 1975 में इंदिरा गांधी जो द्वारा घोषित आपातकाल को किस दायरे में आता है वो? Financial emergency, state emergency, terrorist and disruptive activities emergency या फिर नेशनल इमरजेंसी। तो यहाँ पे राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल जितने लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। राष्ट्रीय आपातकाल 3 बार लगी है, 1972 में लगा है, सॉरी 1971 में, 1975 में और कब लगा था? 1962 में। 1962 में India China war, India Pakistan war और ये इंदिरा गांधी जी के द्वारा लगवाया गया था, ठीक है। फखरुद्दीन अली अहमद उस समय राष्ट्रपति थे, ठीक है। अगला question, which article of the Indian Constitution deal with the state executive? आपसे पूछ रहे हैं भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में राज्य की कार्यकारिणी से संबंधित है? एक सौ अड़तालीस, एक सौ बासठ, एक सौ तिरालीस, एक सौ तिरपन, एक सौ तिरालीस, एक सौ पचास और एक सौ तिरपन से एक सौ सड़सठ। क्या होगा करेक्ट आंसर? फटाफट से 20 मिनट 25 मिनट के अंदर हमें बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे जिससे आपका इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट Article तो एटलीस्ट कवर हो जाए। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, एक सौ तिरपन से एक सौ।
करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल, the president of India has the power to pardon under which article of the constitution of India? Bharat के राष्ट्रपति को भारत के संविधान में किस अनुच्छेद के तहत जो है क्षमा करने की शक्ति है? तिरसठ, छियासी, बहत्तर और बावन। अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले ही देखा था कि गवर्नर को 161 के तहत जो है उनको क्षमादान की शक्ति मिली है, जबकि राष्ट्रपति को किस Article के तहत मिली है? बहत्तर, ठीक है, किसमें? बहत्तर के तहत। चलिए अगला सवाल आपके लिए, यहां पे पूछ रहे हैं, यहां पे इक्वालिटी बिफोर लॉ किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है, ठीक है, मतलब कानून के समक्ष सम, जो है समानता की बात क्या, क्या ये है। तेरह, चौदह, पंद्रह और सोलह किसमें आता है? चौदह, चौदह, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा Article चौदह, इक्वालिटी बिफोर लॉ जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है, कानून के नजर में सब एक बराबर है। देखिए अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कुछ कुछ इंपॉर्टेंट Article जो आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कि आपसे पूछा जाता है तीन सौ बावन में, तीन सौ बावन में अभी आपने कहा नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रीय आपातकाल। तीन सौ छप्पन में क्या है? तीन सौ छप्पन में प्रेसिडेंट रूल है, ठीक है, रा, राष्ट्रपति शासन जिसको हम लोग कहते हैं प्रेसिडेंट रूल, याद रख लीजिए। तीन सौ साठ में क्या है? वित्तीय आपातकाल है, ठीक है, मतलब फाइनेंशियल इमरजेंसी है, फाइनेंशियल इमरजेंसी है, ये याद रखेंगे, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा यूपीएससी किसमें आता है, तो यूपीएससी तीन सौ पंद्रह में आता है, यूपीएससी जो है वो तीन सौ पंद्रह में आता है। आपसे पूछेगा all India services, all India services जो है ये किसमें आता है, तो आप लोग कहेंगे ऑल इंडिया सर्विसेज तीन सौ बारह में आता है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट किसमें आता है? सुप्रीम कोर्ट एक सौ चौबीस में आता है। हाई कोर्ट किसमें आता है? दो सौ चौदह में आता है, ठीक है। यूनियन टेरिटरी मतलब केंद्र शासित प्रदेश के जो हाई कोर्ट है वो किसके अंतर्गत आते हैं, तो आपको याद रखना है दो सौ इकतालीस के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट Article ये हैं, मैंने आपको शुरुआत में फंडामेंटल ड्यूटी, डीपीएसपी और जो इंपॉर्टेंट आपके प्रेसिडेंट और चीफ मिनिस्टर से रिलेटेड थे वो Article बताए हैं। फिर बीच में हम लोगों ने Article किए थे लैंग्वेज से संबंधित किया है, ठीक है, एससी से संबंधित किया है, ठीक है, कुछ कुछ यहाँ पे क्वेश्चन किए हैं। और लास्ट में ये कुछ और आर्टिकल्स हैं जो आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि दो सौ अस्सी फाइनेंशियल फाइनेंस कमीशन से, ठीक है, फाइनेंस कमीशन से संबंधित है Article दो सौ अस्सी, ठीक है। CAG comptroller and auditor general Article एक सौ अड़तालीस, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। ओ हो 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 दोस्तों, यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने क्या किए, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है आर्टिकल्स किए हैं। इन आर्टिकल्स को जरूर देख के जाइएगा, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन तो Article का कहीं ना कहीं पॉलिटी से देखने को मिलता है, तो उसको अच्छे से करके जाना है। ऐसे सेशन में आपके लिए बीस बीस पच्चीस पच्चीस मिनट के और भी लेकर आऊंगा related to the static GK, जैसे कि डांस का हो गया, म्यूजिक का हो गया, फिर नेशनल पार्क के हो गए, इस फेस्टिवल का हो गया, मैं ये सब सारे लेकर आऊंगा, तो ज़रूर देखिएगा। और अपने एग्जाम में जो लोग के भी एग्जाम है सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से परफॉर्म करिएगा और मचा कराइएगा। चलिए दोस्तों, तो इस सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त। अगर टेलीग्राम पे आप मेरे साथ नहीं जुड़े तो जुड़ जाइए, वहां पर आपको इसकी PDF मिल जाएगी। At the rate Gaurav sir Testbook आपको सर्च करना है, क्या करना है, at the rate Gaurav sir Testbook, वहां पे आपको ये मिल जाएगा। यूट्यूब सेशन के अपडेट मिल जाएंगे, PDF मिल जाएंगे, Quizzes होते हैं, वहां पे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा आप अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।